बलीकार सुबह मेराण जेंगन तेंग विरो बेहर और तन जे हवाले संगाल हले पही तहां जी परसनल लाइफ ते थोड़ो चांथी बुक्स तालीम जगवा है तमाम ज़रूरी आ है बुक्स तां के तरह पढ़न दायो के खे के खे पढ़े हुआ मुलजब पेवरिट जेक। राइटर है रोबन शर्मा और रॉबन शर्मा बसिकली लीडर्शिप पर किताबे लिखता है तो मुझे रॉबन शर्मा की काफी ह्कुछ पढ़ने का शौर्क है और भी बुक्स ज़ाथे लीडर्शिप करी इसे शौर्क है मैं कुछिशिच करता हूँ कि हर साल मैं एक या दो बुक्स जो है वो लाजमी पढूँँ और मैं समझता हूँ कि बुक्स पढ़ना बहुत जरूरी है. और क्योंकि बुक्स से बहुत कोछ सीखते हैं. अभी पढ़ने का रजान कम हो गया है? लोग नहीं पढ़ते हैं. अगर हम पाकिस्ताम में जब ट्रैवल करते हैं कास्तों पे आपको लोग डजर नहीं आएंगे जिनोंने किताब हाथ में पकड़ी हुई है लेकिन बहुत सारे मुमालिक में आप जाएंगे तो हर दूसरा बंदा जो है ट्रैवल करते हुए बस में ट्रेन में जहाज में उन्ह जज़ ज़्यादा बुक्स पड़ें ताकि हमारी नौलिज ज़ह है या हमारे स्किल्स जो है वो शार्पन हो कितने बढ़ते हैं पढ़ने से स्किल्स सारे में ऐनका काफी फरक पड़ता है और आप बहुत कुछ सेखते हो और खासतर पे आपकी अमली जिन्दगी में आप ब अमली जिन्दगी जो थी वो गुजारते थे किस तरह से उनका उठना, बैठना, चाल जना, किस तरह का होता था था तो वो बहुत कुछ आप उनसे इंस्पायर होकर आप सीख सकते हैं. अपनी परसनल्टी में डाल सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं, आप कितनी बुक्स पढ़ते हैं, सवाए सले बसके बचों के. पढ़ने के रुजान, आप सही कहा है, पढ़ने के रुजान कम होगी. बहुत जयादा. इसमें मेरा कोई वो नहीं है, लेकिन यह कि मैं सब कुछ पढ़ लेता हूँ, ठीक है रजी, और यह कि अपना फिक्शन भी पढ़ता हूँ, ठीक है, साइंस फिक्शन भी होजाती उस आप स्टोरी पढ़ने हैं, या वह अमें अपनाशेक्सपेर को पढ़ते थे ठीक है मैं तो मताम रुजान, मैं बतारहूं कि आजका बच्चा जो है, वह अपना बहुत ज़ादा मुबालेश में आ गया है, अपना टैबलेट में आ गया है, ठीक है, ठीक हिर मैं नही झापन उनी चीज़ों में आपको दुनिया जहां की किताबे मिल सकती है तो मतब उस रुजहान को उस तरफ ट्रेंट को चेंज करने की जूरत है कि मतब वो गेम जी ना खेलता रहे ठीक है ना वो पढ़े भी वो देखे भी ठीक है ना मतब वो समझे भी मतब जो एक चीज़ पहले अम सिर्फ किताब खोल के पढ़ते थे अब उसको चला के भी देख सकते हैं तो मतब और वादा मयार बढ़ चुकर लेकिन तवज़ो देनी की जुरूद है कि वो बच्चा कर क्या रहे तो आप क्या पढ़ना है क्या बढ़ना जाते हैं अगर लिप्टॉप या कुछ भी यह वहां पर भी बुक्स अवैलेबल हैं तो वहां पर भी पढ़ सकते हैं मतब आपके एक एक लिपर आपको पूरी एक लाइबरी आपके सामने तो आती है आपके लाइबल पर भी चेंज़ ला सकते हैं लेकिन उस पढ़ने की मशरकी बात को काऊँगा पढ़ने का जो है भी रुज़ान बढ़ानी की जुरूत है यह पूछले हैं बनाप पूछ़ने के लोग पढ़ते हैं पढ़ने की रुज़ान खतम होगे बिल्कुल, सोशल मेडिया पर आपकी न्यूज आजाती है, आपको हेडिंग पता चलके यह बात खतम, आगे जाने की जबत ही नहीं है, यह हकीकत है बिल्कुल, आपने बाहर भी पढ़े हैं, बाहर भी सफर किया है, क्या डिफरेंस देखते हैं पाकिस्तान में और बाहर पढ प्राइवल गरते वे भी उसके हाथ में बुक मिलेगी, और तालीम के हवाले से भी हमसे बहुत आगे हैं, और तवज्जों से पढ़ते हैं, क्मिट्मेंट से पढ़ते हैं, इसलिए वो मुल्क काफी तरकी आफता है, और मैं समझता हूं कि पढ़ने की कोई एज नहीं है, बिलकुल, और निक्सन जो था, युएस का प्रेज़ेंट, वो राइंटी, काल है, मैं इस बात को ज़रूर कंटिनिक करेंगे, हलो, असलाएकम, वालेकम सलाहम, जी के, राइनसे सगर हैं, कि ठाखा, अधिया हूं, नूरिया बद खान, भाई खान पानरे पोगानाया, जी आए, एमर्जेंसी जी बाव जुद तर काभी चुर्द पर रज़र कोट पेच्चे तको तालिम के बेतर थी, यह बंद स्कोल, खुली विया जन, इस अधिया हैं, इस अधिया हैं, जी तो अधिया इमर्जेंसी तो काफी टाइम खाए, अशा मुदूं था, लगला लगला, जी बाव जुद आए, इन्शाला अधिया हैं, इमर्जेंसी जी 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 जारूर वदिया जी अमा जी गाल हली पे, तो मैं ये बात कर रहा था कि निक्सन जी ता यूएस का प्रेजिन्ट वो नाइंटिय जी जी ड़एट हुई हैं, और जी जी ड़एट हुई हैं, और जी सराने के नीचे भी कताब निकली है, तो मैं वो सेज तक भी कताबें पढ़ रहा था, और मैं समझता हूँ कि कताबों के जरीए से हमें बहुत सारी मालूमात मिलती है, और हमारा जहन जो है, वो फ्रेश होता रहता है, मुख्लिफ चीजें हम सीखते हैं, जो कि हम अपनी ला तो समझो के उसी दिन हमारा जो नाकामी है, या हमारी जो ग्रोथ है वह ही रुक जाती है, और हम मास्टर्स यह पीएटी के बाद समाझ लेते हैं कि हमने सब कुछ पढ़ लिया है, यहां पर एवरेज जो है वो सोच यही है, आप जो है, अपनी लाइफ से मुतमाइन कितना यहां जो है, जुसतो जुजारि तो यह थे किस सांटिस्दी को केते हैं आप क्या समझते हैं, तरक्य क्या है? ए आपका रहन से न आपका आपका घर फिर आपका महली आपकी पूरी पूरी ऑप इपने तो जिसको वेलफेर स्टेट काहते हैं हमारे ढाते रहते हमारे पस थीक है तो हमें जो एक बात सिखाते हैं वे बोलतेए बोला क्योंकि वो 70 एंनी इनी इलाकों में काम किया तो निदरलेंट चाहते हैं तो वह में एक बात बोला बोला जिस दिन आपने वक्त की कदर करना है सीख ली तो उस दिन आप बहुत कुछ ऐचीफ कर जाओगे यह हकिकत है आप देखेजिए कि हमारे पास वक्त बहुत जाद है हम सर भी कहते हैं कि हमारे पास वक्त नहीं है जूर कितना बोलते हैं आप कोशिश करता हूँ कि ना बोलते हैं और जब बोलते हैं तो क्यों बोलते हैं किसी अचाही के लिए बोलता हूँ तो मतलब किसी सला के लिए बोल रहा हूँगा, उसके लावा नी बोलता हूँगा, कोशिश करता हूँगा जूटना बोलता हूँगा और जिस बात पर जो बात बोली है, उस बात पर सारे जिल्दी काइम भी रहूँगा ये बड़ी अची बात है, कमान्मेंट एक बहुत बड़ी चीज़ है, आप जूट कितना बोलते हैं, बहुत कम, ये सरफ कहने की हद तक तो नहीं है ना, कहने की हद तक नहीं है, और कोशिश रहती है कि जो भी बोला जाए, सच बोला जाए, और अगर चाहे आपको नुकसान हो रहा हो, तो फिर भी आप सच बोलो, आप जूटना बोलो, तो कोशिश हमेशा यही रहती है, कि जूट बोलने में कोई फाइदा नहीं है, आप एक जूट बोलोगे तो सौ जूट आपको और बोलने पड़ेंगे, दूसरी बात ये है, कि जब आप जूट बोलना शुलू जूट बोलने में को अकल मंद होना बहुत ज़रूरी है, जूट के लिए अकल मंद होना बहुत ज़रूरी है, ताकि जूट तार उसको याद हो, यादा इसकी अच्छी होनी चाहिए, सुबह मेरान में के कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा लगा मेरान में आके, और मुझे बड़ी खुशी है कि आपने दो इस्यूज खास लोग पे तालीम और खवातीन के जो हकूँक हैं, उनके हवाले से बातचीत की, तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ी खुशाइन बात है, और इन पे जितनी भी बात की जाए मैं समझता हूँ कम है, क्योंकि हम लोग बहुत पीछे हैं, बहुत पीछे हैं, यतना भी बहुत पीछे कहा जाएं, वो भी कम है, हमें बहुत आगे जाने की जरूरत है, और जब तक हम इस पे बात नहीं करेंगे, तो हम आगे नहीं बर सकेंगे, जो रुकावटें उनको तो मैं समझता हूँ कि तालीम की ओपर खासर पे सिंध में हमें बहुत बात करने की जरूरत है बहुत काम करने की जरूरत है फिर हम आगे जाएंगे और सेम खवातीन के हवाले से उस पर भी बड़ी मैनत करने की जरूरत है और मैं समझता हूँ कि मेरान टीवी और मीडिया का बहुत एहम करदार है इसमें, बिल्कुल, बिल्कुल, पुकि वोई शोर पैदा कर सकते हैं जोरों में, ताकि इन चीजों में बहतरी है, आखर में कोई मैसेच, मैं महरान टी-वी के तोफस्स से, खासा रपे पेरेंट्स को कहना चाहूंगा कि अपने बच्चों को अच्छी आखर में तालीम दिनवाएं, मैहारी तालीम दिनवाएं और खासतार पर अपनी बच्चीयों को जुरूर पढ़ाओ, क्यूंकि जब हमारी बच्चीयां पढ़ेंगी तो हमारा मुशरा जो है, वो तरक्की करेगा. आपको सुब अमरान में कैसा लगा? आप बहुत अच्छ और यह कि अपना रिस्पेक्ट, मैं मर्दों को खास्तोर पर यह मैसेज दूँगा, मैं यह बोलना बिल्कुल उनको पहुँगा, कि अगर आप रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, तो तो आपका ब्रॉट अप बिल्कुल, आपका ब्रॉट अप के बात आती है, वड़ी महरबान वड़ी और तन हावाले साह यह तोड़ को एक्टेवद्धन जी जरुरूरत है, पाँएं बारन की उक्तेवद्धन जी जरुरूरत है। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दोuine कर दो कर दोके दोक में खाओ अपने आपने कर दो Camote हारी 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 जिन्दा जू दीवानू गोल्यू काल चले खरका टहसाँ जोधारी चमें काट ऐसा अन्दोगु अन्दारी धर्थी अन्दोगु अन्दारी धर्थी छिघ को ही ऊन्दोडोँ अन्दोछ खें किती घचrir। आञ के शाय चुर59 सलदोगु अन्दोटेशницे अन्दोगु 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 द मकलतुछु अन्दोगु अन्दोगु बार्थे ब्यूदने को अन्दोगु आहा हा। वर वरते वासीग धिछासी वरवरते वासीग धिछासी को नतियासी का कैसा को नतियासी का कैसा जो धारी जिमे का कैसा अन्जो भूब अधारी घरिती अन्जो भूब अधारी घरिती हुआ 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 कित गुदा भी जड़ जड़ वायूं कित गुला भी जड़ जड़ वायूं वासी जिन सावात ऐसां वासी जिन सावात ऐसां जो दारी जमें काट ऐसां अल्वो खुब अधारी भरिकी अल्वो खुब अधारी भरिकी कि अल्वो खुब लूख को अल्वो झाल झाल